हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी अभी मिली मौसम की ताज़ा जानकारी के मुताबिक पूरे मध्य प्रदेश में जो है दो weather सिस्टम एक्टिव हो गए हैं, जिसके चलते दोस्तों मध्य प्रदेश के जो है अनेक इलाकों पर भारी से भारी मौसम में बदलाव और भारी बारिश और कई जगहों पर गर्मी से राहत मिलने के संकेत नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप भी जबलपुर, कटनी मौसम में और भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद, सिंगरौली, उमरिया, रतलाम, राजगढ़, देवास, छतरपुर, अलीराजपुर, बुरहानपुर, भिंड, सागर, नीमच, दतिया, पन्ना, सीहोर, रीवा सहित अगर कहीं पर भी रहते हैं तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं मध्य प्रदेश के। वहीं दोस्तों वर्तमान में मध्य प्रदेश में दो weather सिस्टम एक्टिव है, जिसके कारण मध्य प्रदेश में बादल छाए रहेंगे और पूर्वी मध्य प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में बूंदाबूंदी हो सकती है। एमपी मौसम विभाग ने दोस्तों सात से आठ घंटों के अंदर अंदर मौसम विभाग ने बताया कि गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना आज और आठ जिलों में तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दोस्तों जो है तेज हवाएं और येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं दोस्तों पांच दिन के बाद फिर मौसम बदलेगा, लेकिन मौसम विभाग की माने तो आज रात तक दोस्तों राजगढ़, शिवपुरी, अशोकनगर, टीकमगढ़, मंडला, बालाघाट, सिवनी और छिंदवाड़ा में गरज चमक के साथ बूंदाबूंदी की चेतावनी जारी की गई है और बताया जा रही है कि तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती है और येलो अलर्ट जारी किया गया है। पिछले चौबीस घंटों में सबसे अधिकतम तापमान चौवालीस डिग्री के करीब राजगढ़ में दर्ज किया गया और ग्वालियर चंबल में कहीं कहीं पर बारिश देखने को मिली। वहीं दोस्तों अधिकतम तापमान पैंतालीस के करीब भी पहुंच सकता है। एमपी मौसम विभाग की माने तो अफगानिस्तान और इसके आसपास के बने हुए विक्षोभ के कारण दोस्तों मौसम बदलता जा रहा है और कई जगहों पर तेज हवाएं मध्य प्रदेश की तरफ आ रही है। तो दोस्तों बात करें यहाँ पर आज के घर बैठो जीतो इनाम है, तो आज का सवाल है आपकी पसंदीदा राजनीतिक पार्टी कौन सी है, यानी भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस या आम आदमी पार्टी या अन्य कौन सी पार्टी आपकी पसंदीदा, हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। और कमेंट करने वाले लकी विनर को मिल सकता है तीन महीने के लिए Jio, Airtel, Idea, Vodafone recharge बिल्कुल फ्री। तो जल्दी से अपनी पसंदीदा राजनीतिक पार्टी का नाम कमेंट करके जरूर बताना। वहीं दोस्तों एक एक जिले की बात की जाए तो एमपी में जबलपुर सहित जो है कई जगहों पर बादल छाए रहे, तो कई जगहों पर मौसम पूरी तरह से साफ और सुहावना रिकॉर्ड किया गया। वहीं मौसम विभाग की माने तो दोस्तों मध्य प्रदेश के जिन इलाकों का मौसम बदलता जा रहा है उनमें दोस्तों कटनी में पूरे एक सप्ताह तक बादल छाए रहेंगे, भोपाल में एक सप्ताह तक बादल, सीधी में पूरे एक सप्ताह बादलों की वजह बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर सहित काफी बादलों की आवाजाही है। विदिशा में भारी बादल छाए रहेंगे, श्योपुर में पूरे एक सप्ताह तक मौसम साफ और सुहाना और भारी गर्मी रिकॉर्ड की जा रही है। अशोकनगर में भारी बादलों की वजह सतना में पूरे एक सप्ताह तक बादल छाए रहेंगे, गुना में तीन दिन बादल, खंडवा में पूरे सात दिनों तक बादलों की वजह, डिंडोरी में पूरे एक सप्ताह तक बादल छाए रहेंगे और साथ में होशंगाबाद, सिंगरौली, उमरिया, रतलाम, राजगढ़, देवास, छतरपुर में पूरे एक सप्ताह के दौरान भारी बादल छाए रहेंगे। साथ में अलीराजपुर, बुरहानपुर, भिंड, सागर, नीमच, दतिया और पन्ना में दोस्तों चार से पांच दिनों के दौरान चालीस के आसपास से रिकॉर्ड किया जा रहा है तापमान। तो यह था पूरे मध्य प्रदेश का मौसमी सिस्टम। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और आप कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं कमेंट करके जरूर बताना।